हेलो स्टूरेंस नमस्ते आज हम नौलज इन इंग्लिश का लेसिन 15 आर रिवर्स पढ़ेंगे आर रिवर्स मतलब नदियां हमारे देश की नदी के बारे में उसमें हम क्या पढ़ेंगे कि कौन से राज्य से कौन से स्टेट से नदी फ्लो होती है बहती है ठीक है हम यह आपे भी लिखे में answers आपने इसको thoroughly learn करना है अच्छे से learn करना है जिसे की questions जो आपको question paper में आई तो आपट आपट इसका answer कर सको या तो ये one line notes होते हैं या one word होते हैं तो आपने ये learn करके अपनी notebook में लिखना है कैसे करेंगे आप अपनी notebook में notebook में या तो आप पहले सारे questions लिख लेंगे ठीक है? answers के लिए space छोड़ देंगे और फिर आप answers learn करेंगे वीडियो में से देख कर वीडियो में से सुनेंगे और उसको लिख लिख कर learn करेंगे और फिर final जग अपनी notebook में जिसमें आपने questions लिखे हैं उसमें आप book close करके और वीडियो close करके अपने आप learn आपने जो learn करें में answers वो आप लिखेंगे आपको कहीं भी confusion हो आप अटक जाएं तो आप फिर से देखेंगे answer और फिर उसको learn करके यहाँ अपनी notebook में लिखेंगे ऐसे आपको अच्छे से learn हो जाएगा आप orderly भी questions answers अपने parents को सुना सकते हैं या बमी को या बाबा को आप बोलेंगे अपने parents को कि आपको question बोलें और आप उसका answer बताएं ऐसे आपको अच्छे से learn हो जाएगा 10 questions है आपने तो और लिए अपनी notebook में लिखेंगे learn करने हैं थिक है are rivers question number 1 through which state does the ganga flow क्या पूचा है question ganga river कौन से state से दब कौन से राज्य से flow होती है तो हम क्या लिखेंगे the ganga flows through उत्तर प्रदेश बिहार and west bengal कहां से flow होती है उत्तर प्रदेश बिहार और west bengal कौन सी river कौन सी नदी ganga ganga river उत्तर प्रदेश बिहार और west bengal से flow होती है अब आपने अपनी note book में जब answers लिखेंगे sentence लिखेंगे और answers लिखेंगे तो आप answers को underline करेंगे जैसे मैंने यहां पे कर रहा है ठीक है ऐसे ही आपने सारे answers को underline करना है जो आप लिखेंगे अब इसमें गंगा के बारे में पूचा था इसमें ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में पूचा है कि वो कौन से स्टेट से कौन से राज्य से flow होती है तो हम क्या लिखेंगे ब्रह्मपुत्र फ्लोज थू अरुनाचल प्रदेश और आसाम अरुनाचल प्रदेश और आसाम से flow होती है थू विच स्टेट दस दे महानधी फ्लोज थू महानधी कौन से स्टेट से flow होती है महानधी फ्लोज थू मद्यप्रदेश और उरिसा विच स्टेट दस दे गुदावरी फ्लो थू गुदावरी रिवर कहां से flow होती है महराश्ट्र और आंदर प्रदेश अभी नीचे वाले answers आपको थोड़ी clear नहीं होंगे तो ये पीछे picture की वज़े से shadow हो रही है clear नहीं है, dark नहीं है बट गुदावरी में आपको ये सारे answers type करके बेजूंगी whatsapp में तो आपको इसमें अगर कोई भी confusion होई की तो आप इसमें से देख लेंगा through which state does the Krishna flow Krishna river कहां से flow होती है Karnataka and Andhra Pradesh through which state does the Kaveri flow Kaveri कहां से flow होती है Kaveri flows through Karnataka and Tamil Nadu आप confused नहीं होंगे आप पहले अच्छे से river का नाम पढ़ेंगे उसको learn करेंगे और उसके बाद वो कौन सी state से flow होती है उसको learn करेंगे confused नहीं होंगे और पहले अच्छे से river का देख कर फिर आप state उसके साब से state learn करेंगे through which state the Nirmada flow नर्मदा कहां से flow होती है? Madhya Pradesh and Gujarat Through which state the Sutlej flow? The Sutlej river कहां से flow होती है? Himachal Pradesh and Panjrab Through which state the Luni flow? Luni river कहां से flow होती है? Rajasthan Which state does the? Which state does the Tapti flow through? The Tapti flows through Madhya Pradesh, Maharashtra and Gujarat Tapti means Tapi, Tapi nadhi, Tapi river Flows through Madhya Pradesh, Maharashtra and Gujarat Okay ये 10 questions हैं आज का आपका ये काम है कि आपने ये वाला lesson 15 lesson R-Rivers के बारे में पढ़ना है लिखना है और उसके answers learn करने हैं Okay Thank you